नमस्कार। बहुत साल पहले की बात है जब अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार हुआ करती थी, तो विपक्षी पार्टी कांग्रेस के एक वक्तव्य के जवाब में एल के आडवाणी ने तब कहा था हंसते हुए कि ये तो विधवा विलाप की तरह है। और मैंने, याद है मुझे, मैंने तब कहा था उसी प्रोग्राम में कि अगर विधवा का विलाप आडवाणी साहब आपके लिए मजाक की बात है या हंसी उड़ाने वाली बात है तो बहुत अफसोस है, इस पर आपसे फिर सवाल पूछे जाएंगे जब कभी हम आमने सामने होंगे। मैंने उनका बयान कोट किया था। दरअसल हमारे देश में विधवाओं की हालत वाकई बहुत ख़राब है। विधवाओं की ही क्यों, उन तमाम औरतों की हालत ख़राब है जिनके पास रोज़ी रोटी का ज़रिया नहीं है, जिनके पास रोटी कपड़ा मकान का ज़रिया नहीं है, जिनको उनके घर वालों ने छोड़ रखा है, चाहे वो विधवा हैं या नहीं हैं। हम्म, तो ऐसी औरतों का भी हाल बहुत बुरा है। हाल ही में लूम्बा फाउंडेशन नाम की एक संस्था ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की थी। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को फटकार भी लगाई थी। 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को कहा था कि आप विधवाओं के लिए काम सही नहीं कर रहे हैं, समुचित काम नहीं कर रहे हैं। उसके बाद जो विमेंस कमीशंस थे उनसे कहा गया कि आप जगह जगह जाइए, वृंदावन एक ख़ास केंद्र है, बनारस उसके बाद दूसरा है, और भी बहुत जगह है जहाँ पर लोग बाग परिवार के लोग एक दफ़े आदमी की मौत हो जाए तो उसकी बीवी को, उसकी पत्नी को, चाहे वो दादी रही हो, माँ रही हो, छोड़ भी देते हैं, अबेंडन कर देते हैं, परवाह नहीं करते। और जैसे मैंने पहले कहा, ये सिर्फ विधवाओं के साथ नहीं होता, वैसे भी छोड़ देते हैं अगर विधवा ना भी हो, परवाह नहीं करते बीवियों की। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने सरकार पर एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। जैसे सरकार ने पेटीएम पर पाँच लाख रुपए का जुर्माना लगाया था प्रधान सेवक का चेहरा इस्तेमाल करने के लिए। ये मामला बहुत गंभीर है। ट्रिपल तलाक को लेकर हमारे नेता वक्तव्य देते हैं क्योंकि उसमें राजनीति, उनकी राजनीति का फ़ायदा होता है, उनको रा-, उनकी राजनीति का फ़ायदा होता है। जबकि अगर मैं आपको कुछ फिगर्स बताऊं, एक संगठन है राष्ट्रवादी मुस्लिम महिला संघ, ये इसका संबंध आरएसएस से है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच किया था जून में कि मुस्लिम पर्सनल लॉ में पॉलीगैमी, मतलब एक से अधिक शादी और ट्रिपल तलाक की जो वो है एक परंपरा रही है, उसे बंद किया जाए। इसके जवाब में फिगर्स ये हैं, ये है marital status by religious community and sex 2011, C तीन नंबर नाम की टेबल है और इसमें मर्दमशुमारी, जनसंख्या, सेंसस जो होता है उसमें से फिगर निकाली गई हैं। हालत यह है कि शादीशुदा औरतों में सबसे ज़्यादा किस समुदाय की औरतें शादी में बनी रहती हैं, वो मुस्लिम समाज है। उसके बाद आता है हिंदू समाज, जिसमें सबसे अधिक औरतें शादी में बनी रहती हैं। मुस्लिम समाज में सत्तासी पॉइंट आठ परसेंट औरतें शादी होने के बाद बनी रहती हैं शादी में, उसमें कोई खलल नहीं होता, कोई तलाक नहीं होता। और हिंदू समाज में छियासी पॉइंट दो परसेंट शादियों में औरतें बनी रहती हैं और कोई उसमें तलाक या डिवोर्स नहीं होता। तिरासी पॉइंट सात परसेंट क्रिश्चियन औरतें शादी में बनी रहती हैं और बाकी जो माइनॉरिटीज़ हैं वो भी रिलीजियस माइनॉरिटीज़, उसमें पचासी पॉइंट आठ परसेंट औरतें हैं जो शादी होने, एक दफ़े शादी होने के बाद शादी में बनी रहती हैं। The percentage of widowed women is least amongst Muslims. विधवाओं की संख्या सबसे कम मुस्लिम समाज में है, ग्यारह पॉइंट एक परसेंट। हिंदू महिलाओं की संख्या, हिंदू विधवाओं की संख्या बारह पॉइंट नौ परसेंट है, ज़्यादा है उनसे। क्रिश्चियंस की चौदह पॉइंट छः परसेंट और बाकी रिलीजियस माइनॉरिटीज़ जो हैं उनकी तेरह पॉइंट तीन परसेंट। मुमकिन है कि विधवा का दोबारा विवाह, पुनर्विवाह की परंपरा जिस समुदाय में हो, जिस समाज में हो, वहाँ ये संख्या कम होती है और घर का एक सहारा बना रहता है। उन्हें किसी धार्मिक जगह पे भेजने की ज़रूरत नहीं होती, घर से निकालने की ज़रूरत नहीं होती, जैसे हमारे यहाँ वृंदावन में देखा गया है या बनारस में देखा गया है या हरिद्वार में देखा गया है। घर से निकाल दी गई बुज़ुर्ग बुज़ुर्ग औरतें हैं, क्योंकि उनके आदमी मर गए, इसलिए उनको घर से निकाल दो। अभी उन्नीसवीं सदी के मध्य तक तो परंपरा सती की भी थी कि एक दफ़े आदमी मर गया तो औरत का कोई, औरत का कोई मतलब ही नहीं रह जाता, वो किसी काम की नहीं है, तो उसको भी उसी की चिता पे जाके साथ में जला दो। ये तो फिर उन्नीस सौ छप्पन में जब आ, सरकार ने इनको हक दिए कि आदमी के मरने के बाद जो उसकी जायदाद है, संपत्ति है, उसमें औरत का भी हक है, तो वो उनकी थोड़ी एम्पावरमेंट हुई। बहरहाल ट्रिपल तलाक के इशू पे बहुत शोर है। हम उम्मीद करेंगे कि उन औरतों के जो हुकूक हैं, जो अधिकार हैं, उन पर भी उतना ही शोर हो जिनको उनके घर वालों ने छोड़ दिया है या पति ने छोड़ दिया है, या जो विधवा ना होते हुए भी जिनके पास रोज़ी रोटी का ज़रिया नहीं है, परिवार का सपोर्ट नहीं है, रोटी कपड़ा मकान नहीं है, उनका भी ध्यान किया जाए। हर बात में राजनीतिक रोटियां ना सेकी जाए। फेसबुक पर मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने ये सवाल पूछा कि अगर दिल्ली की जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ दिल्ली के जो चुनाव हुए हैं, अगर उनमें बीजेपी की जीत होती है तो क्या हमें संयुक्त राष्ट्र संघ की सिक्योरिटी काउंसिल में सीट मिल जाएगी? उनके जो तंज है, ये ये जो सेटायर है उनका, इसमें ये बात छुपी हुई है कि इस वक्त कोई भी चुनाव हो, चाहे वो लोकल म्यूनिसिपैलिटी का भी चुनाव हो, उसको भी अगर पक्ष में जाता है बीजेपी के, तो उसको भी रेफरेंडम बता दिया जाएगा।
बहरहाल, मैंने एमसीडी का जिक्र इसलिए किया कि स्वच्छ भारत का ऐलान हुआ था, जैसे और ऐलान हुए थे, बहुत से ऐलान हुए थे। स्किल India का ऐलान हुआ था, मेक इन India का ऐलान हुआ था, गोल्ड बॉन्ड का ऐलान हुआ था, स्टार्टअप India का ऐलान हुआ था, और ऐलानों की तरह ऐलान करने के बाद उसे भी भुला दिया गया। ऐलान करो और भूल जाओ, ऐलान करो और भूल जाओ, एक ये स्ट्रैटेजी रही है। अभी एक और नया ऐलान हुआ है कि सन 2022 से India will be called new India. 2022 से भारत भारत नहीं होगा, नया भारत होगा। ऐलान हो गया है। पिछले तीन साल पहले जो ऐलान हुए थे उनमें दिखाने को कुछ नहीं है, इसलिए बात 2022 तक आगे बढ़ा दी गई है। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि ज़मीनी हकीकत कुछ और कहती है। दुनिया के सर्वश्रेष्ठ बिजनेस मैगजीन फोर्ब्स के मुताबिक पांच एशिया की पांच सबसे गंदे शहर कौन से हैं? एशिया के पांच सबसे गंदे शहर हैं। सबसे पहले नंबर पर आता है ढाका, बांग्लादेश। दूसरे नंबर पर गंदा, फिल्थी, कूड़े कचरे से भरा हुआ शहर है इंडोनेशिया का कालीमंटान। तीसरे नंबर पर गंदगी, कूड़ा कचरा, बदबू से भरा हुआ शहर है मुंबई, तीसरे नंबर पर पूरे एशिया में। हम चौथे नंबर पर कूड़े कचरे, Pollution, हम मतलब हर हर किस्म की गंदगी से भरा हुआ शहर है चौथे नंबर पर नई दिल्ली, भारत की राजधानी, जो बिल्कुल स्वच्छ नहीं है। मुंबई भी स्वच्छ नहीं है बावजूद पिछले तीन साल के। और पांचवें नंबर पर आता है चीन का जिंगटाई, बीजिंग नहीं, शंघाई नहीं, जिंगटाई। बहुत से लोगों ने सुना भी नहीं होगा नाम इसका। बहुत ज़ोर शोर से स्वच्छ भारत का ऐलान हुआ था और बहुत ज़ोर शोर से ये हेमा मालिनी जैसे मतलब जो लोग हैं, जो आ, मेंबर भी हैं राज संसद के, और एक्टर सलमान खान जैसे एक्टर थे, और भी बहुत से लोग थे, ख़ुद प्रधान सेवक नरेंद्र मोदी थे, जो बहुत झाड़ू लगा लगा के खूब वाहवाही बटोरी की थी तीन साल पहले। आज ये रिपोर्ट बताती है कि मुंबई और दिल्ली का क्या हाल है। अभी और शहर हमने लिए नहीं हैं, वहाँ भी हालत कोई अच्छी नहीं है। एमसीडी का जिक्र इसलिए किया क्योंकि शहरों की सफाई, साफ़ सफाई का ज़िम्मा जो होता है वो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के हाथ में होता है। दिल्ली में एमसीडी है, बॉम्बे में बीएमसी है। मैं आपको कुछ फिगर्स बताता हूँ। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO की एक रिपोर्ट बताती है कि भारत में 10 करोड़ लोगों के पास साफ़ सुथरा पीने का पानी नहीं पहुंचता, क्योंकि जो पानी के ज़रिए हैं, चाहे वो हमारी नदियां हों, नहरें हों, उनमें गंदगी भरी हुई है। They are full of filth. Central pollution control board के मुताबिक 2011-12 की रिपोर्ट है ये, 60% जो भारत के स्रोत हैं पानी के, चाहे वो नदी हों, नहरें हों, कुएं हों, बावड़ी हों, तालाब हों, जोहड़ हों, उनमें बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड जो होती है वो बहुत कम है। और जो मल होता है, जो शिट कहते हैं प्यार से अंग्रेज़ी में, उसमें अट्ठासठ परसेंट उसके बैक्टीरिया होते हैं।
कोलीफॉर्म बैक्टीरिया मल से। ओह शिट। सन 2012 में करीब पैंसठ लाख मौत सिर्फ प्रदूषण की वजह से रिकॉर्ड की गई थी यहाँ पर, हमारे यहाँ पर भारत में। अब हम चलें दिल्ली और मुंबई की ओर, तो फिगर जो है, दिल्ली पर पिछले 10 साल से बीजेपी का कब्जा रहा है म्यूनिसिपल काउंसिल पर, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन पर। फिर उसे चार हिस्सों में बांटा के बावजूद इसके दिल्ली की हालत वही है जैसे पहले थी, स्वच्छ भारत के ऐलान के बावजूद। मुंबई की बीएमसी शिवसेना के कब्जे में रही है। मुंबई सन छियासठ से मैं जा रहा हूँ मुंबई, मैं बच्चा था, मेरी मौसी रहती थी वहाँ पर। सन छियासठ में एक वो किसी यूरोपियन देश के शहर की तरह होता था, साफ़ सुथरा एकदम, और सन अस्सी तक वैसा ही रहा। उसके बाद से धीरे धीरे मुंबई का पतन मैंने देखा है। आज ये हाल है कि जाने का दिल ही नहीं करता। लैंसेट नाम का एक जर्नल है, मेडिकल जर्नल, बहुत ही रिस्पेक्ट रिस्पेक्टेड है, उसकी बहुत इज्जत है। उसके मुताबिक अस्सी हज़ार छः सौ पैंतीस अस्सी हज़ार छः सौ पैंसठ लोग वक्त से पहले मर गए पिछले तीस साल में मुंबई में Pollution की वजह से। मुंबई और दिल्ली में ये सन पचानवे से दुगना हो गया। उसके बाद मैं आपको और बताऊं, दिल्ली में वक्त से पहले मौत, वो भी किस वजह से? वाहनों से निकलने वाले धुएं की वजह से, निर्माण से उड़ने वाली धूल की वजह से, और जो और फैक्ट्रियां वगैरह होती हैं उनका धुआं और उनका इंडस्ट्रियल रिफ्यूज़, उसकी वजह से। सन उन्नीस सौ पचानवे में उन्नीस हज़ार सात सौ सोलह लोग मरे थे इसकी वजह से, वक्त से पहले, बेवक्त की मौत। सन 2015 में ये संख्या बढ़कर अड़तालीस हज़ार छः सौ इक्यावन हो गई थी। मुंबई में कंपैरेटिव फिगर उन्नीस हज़ार दो सौ इक्यानवे से ले बढ़कर सन पचानवे में बत्तीस हज़ार चौदह हो गई थी। ये हाल हमारे उन दो बड़े शहरों का है जो एक देश की राजनीतिक राजधानी है, दूसरी देश की आर्थिक राजधानी है, फाइनेंशियल कैपिटल है। ये तो फिगर्स बहुत ज़्यादा हैं। दिल्ली, न्यू दिल्ली, दिल्ली में मतलब अगर आप देखें तो एम सी डीज़ हैं, एक कैंटोनमेंट बोर्ड है और एक एन डी एम सी भी है जो नई दिल्ली का इलाका देखती है। नई दिल्ली में ही 36 लाख क्यूबिक मीटर सीवेज रोज़ निकलता है, लेकिन क्योंकि मैनेजमेंट इनकी बेकार रही है, थर्ड रेट रही है, इसलिए इसका आधा ही ट्रीट हो पाता है, बाकी को जमुना में फेंक दिया जाता है। और एक फलती फूलती जमुना, रवानगी से बहती जमुना जो हमने बचपन से देखी थी, मेरा घर जमुना के नज़दीक है, मेरे घर की छत से जमुना जी दिखती हैं, जो हम बचपन से देखते आए थे, फलती फूलती बहती रवानगी से बहती जमुना आज गंदे नाले में बदल चुकी है। सो मच फॉर स्वच्छ भारत। आप देख रहे थे जन गण मन की बात। हम आपसे एक बार फिर इल्तिजा करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे कि आप यूट्यूब पर हमारे जो चैनल है उस पर सब्सक्राइब का बटन दबाइए, साथ में घंटी बनी हुई है, घंटी को दबाइए ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड हो आपको खुद ब खुद सूचना उसकी मिल जाए। नमस्कार।